हेलो जी, वेलकम बैक. आज मैं आपके साथ एक बहुत ही अच्छा आइडिया शेयर करने जा रही हूँ। जैसा आप देख रहे हैं ये है पजामा या ट्राउज़र कुछ भी कह सकते हैं। पजामा है नॉर्मली घर पे पहनने वाला। इसकी ना इलास्टिक काफ़ी लूज़ हो गई है। तो ना ये जो जो रेडीमेड पजामे होते हैं, ये देखो लाइक्रा का ये है, लेकिन ना क्या प्रॉब्लम है कि इसमें इसकी जो इलास्टिक होती है ना ज़्यादातर इतनी अच्छे क्वालिटी में नहीं होती है जो अभी रेडीमेड आते हैं, है ना। तो ये बहुत जल्दी इसकी जो इलास्टिक है ना वो ख़राब हो गई थी। तो अब क्या कर रहे तो यहाँ पे इसका नॉट भी डाला हुआ था तो वो मैंने अभी निकाल दिया है। और यहाँ पे ना इसको सिलाइयाँ लगी हुई थी, एक सिलाई यहाँ पे लगी हुई थी इसके ये इलास्टिक के ऊपर, एक सिलाई ऐसे लगी हुई थी। और ये जो है बेल्ट आप देख रहे हैं अलग से नीचे से स्टिच की हुई है। और बैक साइड से मैं दिखाऊं कि ये बेल्ट का ऊपर का कपड़ा ही अलग से स्टिच किया हुआ है। बट ये मशीन वाली सिलाई, दूसरी मशीन वाली सिलाई है जो हम नहीं लगा सकते घर पे नॉर्मली, इसको उधेड़ना ही नहीं है। तो जैसे यहाँ पे ये नॉट वाला जो पार्ट है ना, ये ऐसे ही बना हुआ था, यहाँ पे नॉट डला हुआ था पहले से ही, तो ना मैंने नॉट निकाल दिया। और ये जो है ना, ये जो इस साइड है, यहाँ से मैं इसकी इलास्टिक को निकालूंगी, इसमें दूसरी इलास्टिक डालूंगी। और ये आप काम अपने घर पे आराम से आसानी से कर सकते हैं। इसीलिए मैं ये वीडियो आपके लिए लेके आई हूँ ताकि आप ऐसे छोटे-छोटे काम खुद अपने घर पे अपने का ये चीज़ें कर सकें। तो सबसे पहले क्या करना है कि यहाँ पे ना ऐसे सिलाइयाँ लगी हुई थी इलास्टिक के ऊपर, दो सिलाइयाँ लगी थी तो वो मैंने उधेड़ दी हैं। ये नॉट वाली, ये जो हॉल है नॉट था इसमें वो निकाल दिया है नाला मैंने इसमें से। और इसी में से ही मैं इलास्टिक एंटर करूँगी और यही इलास्टिक इसी में से बाहर निकालूंगी आसानी से। अब ये इलास्टिक जो है ये सिलाई के साथ नहीं होती है ना अटैच, तो ये अंदर ऐसे ही डाली हुई है, इसके ऊपर सिलाइयाँ लगी हुई थी, ठीक है। तो अब इसको एक साइड से पकड़ के निकाल लेंगे बाहर, ठीक है। अब इसको ना पूरा कट नहीं करेंगे, पहले इसको निकालते हैं थोड़ा सा बाहर। इसी की हेल्प से ही मैं दूसरी इलास्टिक जो है इसके अंदर डाल लूँगी। वो कैसे, पहले इसको एक लगाते हैं कट, इसको एक कट लगा लेंगे ऐसे, ठीक है। अब ये मैंने इलास्टिक ली है जो इसमें लगानी है। अब ये इलास्टिक कैसे लेनी है, इलास्टिक को मैंने ली है टोटल, ये आपको दिखाई देती हूँ, जितनी भी आपकी राउंड में टोटल कमर है ना उससे 10 इंच कम लेनी है। ये मैं ये वैसे अट्ठाईस इंच तक होती है, सवा अट्ठाईस इंच है। आ, ये इलास्टिक लेनी है आपको, जैसे मान लो थर्टी सिक्स मेरी कमर है। थर्टी सिक्स से टोटल राउंड में थर्टी सिक्स अगर कमर है, मैं ये आप, आपको ये एक एग्जांपल दे रही हूँ। थर्टी सिक्स है आपकी कमर राउंड में टोटल, ठीक है, ऐसे, ठीक है, उसका आपको उसमें से दस इंच माइनस कर देना है। बारह इंच करते हैं वैसे नॉर्मली हम, तो मैं आज इसमें दस इंच डालूँगी क्योंकि ये जो मैं Elastic लेके आई हूँ ये अच्छी क्वालिटी की है और हार्ड है, ये बहुत ज़्यादा लूज़, बहुत जल्दी लूज़ नहीं होने वाली, तो ये काफ़ी टाइम तक चलेगी, तो इसीलिए तो फिर मैं इसको दस इंच ले रही हूँ कम, ठीक है। बारह इंच भी ले सकते हैं, दस इंच भी ले सकते हैं। तो जितनी भी आपकी टोटल कमर हो, जितनी भी हो, उससे आपको दस इंच माइनस करके ये लेनी है, ठीक है। तो मैंने उसी के हिसाब से इसको लिया है। तो दस इंच, छत्तीस इंच कमर है तो इसमें से दस इंच माइनस किया तो छब्बीस हो गया, ठीक है। एक इंच मैंने और बढ़ा के रख लिया है और अट्ठाईस इंच मैंने इसलिए लिया है, एक इंच यहाँ पे जब हम इसको सिलाई लगाएंगे, जॉइंट लगाएंगे, तो एक इंच तो आधा आधा दोनों साइड से अंदर भी चला जाएगा, तो ये सताईस रह जाएगा। एक इंच मैंने एक्स्ट्रा वैसे ही ले लिया ताकि मुझे थोड़ा सा कंफर्टेबल चाहिए, ज़्यादा टाइट नहीं चाहिए। तो जो, जो नॉर्मली जो इसका फॉर्मूला होता है वो कमर से जितनी भी कमर है उससे दस इंच आपको कम लेनी है, प्लस उसमें एक इंच आप ऐड कर सकते हैं जो सिलाई मार्जिन होगा, ठीक है। अब या तो यहाँ पे सिलाई लगा लो ऐसे, ठीक है, या फिर यहाँ पे पिन लगा लेते हैं। तो एक पे ही लगानी है, एक पीस पे नहीं लगानी है, एक पीस पे ही लगानी है ताकि हम इसको आसानी से अंदर से मूव कर सकें बाहर की ओर। या यहाँ पे सिलाई ज़्यादा अच्छी रहेगी, बट मैं पिन से ही काम चलाने वाली हूँ। अगर आपसे नहीं हो रहा है तो फिर आप यहाँ पे सिलाई भी लगा सकते हैं, ठीक है। एक पिन और लगा देती हूँ, ये इसके ऑपोजिट साइड से लगा देती हूँ, ठीक है। अब इसको, इसके ये वाला पार्ट खींचेंगे और ऐसे ये जो बल पड़ता रहेगा ये साइड में आता रहेगा ना पजामे का फैब्रिक, तो ये उसी तरीके से ये इसके अंदर जाता रहेगा ऐसे। तो ध्यान रखना है कि ये सीधा हो, हाँ, या जो Elastic है वो सीधी रहे या फिर बाद में आप उसको सीधी कर लें।
तो देखो मैंने इलास्टिक इंसर्ट कर ली है, वो जो पिन थी वो तो टेढ़ी हो गई थी इसके अंदर ही, तो जैसे तैसे मैंने डाली। यहाँ पे आप या तो सिलाई लगा के आ, ये डालें या फिर सेफ्टी पिन लगा सकते हैं। ये वाली पिन जो होती है ये निकल जाती है क्योंकि खींचना पड़ता है ना, तो सेफ्टी पिन लगा सकते हैं या सेफ्टी पिन से भी आप डोरी को, ये इलास्टिक को डाल सकते हैं, जैसे हम नाड़ा डालते हैं वैसे। तो अब क्या करना है, अब इसको लगाएंगे सिलाई यहाँ पे, इसको पक्का करेंगे, ऐसे ऐसे पक्की सिलाइयाँ लगा देंगे ताकि ये निकले नहीं, ठीक है। ये देखो कितनी सारी सिलाइयाँ मैंने लगाई हैं इस पर, ठीक है। अब क्या करना है, इसको करेंगे पहले सेट ऐसे, इसके अंदर इसको डाल देंगे। तो अब इसको ना ऐसे ऐसे करना है, ये पूरा सेट हो जाना चाहिए, पूरे में इलास्टिक जो है अच्छे से सेट हो जानी चाहिए और ये बराबर आना चाहिए। ऐसे खींचेंगे तो ऐसे बराबर आ जाएगा, ये पूरे में इलास्टिक आ जाएगी ऐसे, ठीक है। इलास्टिक पूरे में आ जाएगी। और ये इसके ऊपर अब लगाएंगे हम सिलाई, जैसे पहले लगी हुई थी, एक सिलाई यहाँ पे लगा दूंगी, एक सिलाई यहाँ पे लगा दूंगी, बीच का थोड़ा सा पार्ट छोड़ देंगे कि कभी नॉट लगाने की ज़रूरत पड़े तो लगा भी सकते हैं, नहीं तो नहीं भी लगा लगाने की, अभी तो मैं नहीं लगाऊंगी, बट इसको पहले लगाते हैं सिलाइयाँ, ताकि इलास्टिक जो है ना आड़ी टेढ़ी ना हो अंदर, जब हम इसको पहनेंगे तो इलास्टिक ऐसे फोल्ड हो जाती है ना, तो वैसे ना हो, इसीलिए सिलाइयाँ लगानी होती हैं, ठीक है। एक सिलाई से भी हो जाता है वैसे इसको, ये कपड़ा थोड़ा मोटा है तो इसको डबल सिलाई लगाऊंगी, एक यहाँ पे लगा दूंगी, एक यहाँ पे लगा दूंगी। जो मैंने इलास्टिक का जॉइंट लगाया है ना, वो यहाँ पे बिल्कुल सेंटर पे है। पहले इसके ऊपर ऐसे सीधी सिलाई लगाएंगे दो बार, एक मैंने लगा दी है, एक बार ऐसे लगाएंगे। अब इधर से ही हम घुमाएंगे इसको ऐसे। अब इसको खींचते हुए सिलाई लगानी है, कपड़े को खींचना है आपको ऐसे, ठीक है। ऐसे खींचेंगे तो ये अच्छे से इसकी बैठेगी आराम से। देखो ऐसे खींचा, पीछे से भी हल्का सा खींचना है क्योंकि ये इलास्टिक की वजह से ना खींचता नहीं है। ठीक है। इसी तरीके से इस पे सभी पूरे राउंड में हम ऐसे ही खींच के सिलाई लगा लेंगे।
देख रहे हैं, ऐसे ही सिलाई लगानी है सभी, इधर भी ऐसी लगानी है, ऐसी लगानी है। और फिर आपको दिखाती हूँ सिलाई लगा के। देखो सिलाई मैंने लगा ली है, देखो कितना फ़र्क पड़ गया। पहले ऐसे था ये खुला, तो अब ये ऐसे हो गया। तो ये दो दो यहाँ पे भी सिलाई लगा दी है मैंने, यहाँ पे भी सिलाई लगा दी है। तो अब ये अच्छे से सेट हो गया। तो ये पजामा देखो, नहीं तो ऐसे ही पड़ा रहता है, Elastic ढीली हो जाती है रेडीमेड पजामों की, तो फिर ऐसे ही पड़े रहते हैं। तो इस तरीके से आप Elastic लेके आप डाल सकते हैं। ये वाली Elastic है जो मैंने इसमें से निकाली है, तो मैं आपको दिखाती हूँ लगा के कितनी खुली हो गई थी ये। और ये देखो पतली भी कितनी है ये। ये देखो कितनी खुली थी, इतनी खुली थी ये, और ऊपर से ये लूज़ इतनी थी, तो काफ़ी इसका वो था। तो अभी देखो ये कितना फ़र्क पड़ गया इसका। वीडियो अच्छा लगा हो आपको तो एक लाइक ज़रूर करके जाना जाते जाते। तो इस आइडिया को ज़रूर यूज़ करना, और फिर अगर आप ये यूज़ करोगे तो मुझे कमेंट में इस फीडबैक ज़रूर देना अपना कि अगर ये वीडियो आपके काम आया हो तो। मैं मिलती हूँ आपको एक और नई वीडियो के साथ। Thank you for watching.